एवरीवन गुड मॉर्निंग यहाँ पे देखिए मैं पकौड़े बनाई हूँ। पकौड़े ये पोई के पत्ते के हैं। स्वादिष्ट के साथ साथ बहुत ही फ़ायदेमंद भी और टेस्टी भी होती है, दोनों चीज़ होती है। तो ये जो पकौ पोई है ना, इसका बहुत ही फ़ायदा है। ये सेहत के लिए बहुत अच्छी होती है तो इसे ज़रूर खाया कीजिए। चाहे तो इसका पकौड़े खाइए या फिर इसकी साग बनती है। तो मैं साग के भी रेसिपी डालूँगी। तो यहाँ पे देखिए चावल और चना दाल मैं भिंगोई थी, क्योंकि मैं बेसन नहीं रखती हूँ। पिछले ब्लॉग में भी मैं बताई हूँ। ज़्यादातर मैं पीस के बनाती हूँ, इसका टेस्ट बहुत अलग लगता है। एक बार ज़रूर इसे ट्राई कीजिएगा। बेसन से ज़्यादा टेस्टी लगती है तो इसलिए मैं ऐसे ही बनाती हूँ। तो यहाँ पे मैं पीस रही हूँ बेसन चावल और इसमें मैं डालूँगी हरी मिर्ची हरी मिर्ची और मैं इसे पीसूँगी। तो देखिए यहाँ पे बेसन रेडी है। तो इसमें मैं सारा मसाला मिलाई हूँ, पर सॉरी गाइज़ आप लोग को दिखा नहीं पाई किसी वजह से। तो यहाँ पे देखिए मैं सारा मसाला डाल दी हूँ। अब मैं इसका बचका बनाऊँगी। तो यहाँ पे देखिए जितना भी मसाला था मैं सारा डाली हूँ और नमक डाली हूँ स्वाद अनुसार। और इसका कैसे लगाना है मैं आपको दिखाती हूँ। वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा, आधा वीडियो मत देखिएगा। और अगर वीडियो पसंद आती है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। और चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ गाइस सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आप लोग के सपोर्ट की ज़रूरत है तो आप लोग के बिना आगे नहीं बढ़ूँगी। तो देखिए यहाँ पे इस तरह से दो पत्ते लेना है। एक पत्ते के भी बना सकते हैं, पर मैं दो पत्ते को बना रही हूँ। दो पत्ते लेना है, एक में सट के और इस तरह से तावे पे लगाना है, या फिर पैन फ्राई हो तो उसमें भी फ्राई वाला पैन होती है ना, उसमें भी कर सकते हैं। तो मैं आप लोग के तावे पे या फिर आप इसे फ्राई भी तेल में कर सकते हैं, पर मैं तावे पर बना रही हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं इस तरह से इस पे डाल देनी है। गैस के फ्लेम को मीडियम रखनी है, ज़्यादा हाई नहीं रखनी है, नहीं तो जल जाएगी। और इस तरह से बना के इसे बीरी भी कहते हैं, कितना लोग बीरी कहते हैं या फिर इसे बचका बोलते हैं, पकौड़ी बोलिए, जो भी बोल दीजिए, बहुत ही टेस्टी लगती है। तो गाइस इस तरह से आप लोग पोई के पत्ते का बचका किसको किसको पसंद है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और मेरी रेसिपी कैसी लगती है ये भी बताइएगा। और गाइज आप लोग की सपोर्ट की ज़रूरत है, अगर आप लोग सपोर्ट नहीं कीजिएगा तो मैं आगे नहीं बढ़ूंगी। और आप लोग इतना प्यार दुलार दिए और इतना सपोर्ट किए तो मैं इतना तक के पहुंची हूँ। आगे भी आप लोग का सपोर्ट का ज़रूरत है। तो देखिए यहाँ पे मैं पलट दी हूँ, थोड़ी सी ऊपर से मैं तेल डालूँगी कि पीछे जो है वो भी अच्छे से सेक जाए। तो यहाँ पे देख सकते हैं पीछे सेकने के लिए भी मैं यहाँ पे तेल ज़रूर डालूँगी। तो देखिए तो देख सकते हैं। और गाइज़ प्लीज़ प्लीज़ आप लोग से रिक्वेस्ट है, आप लोग मेरा सपोर्ट कीजिए। अगर आप लोग सपोर्ट नहीं कीजिएगा तो मैं नहीं आगे बढ़ूँगी। आप लोग की सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है तो आप लोग सपोर्ट ज़रूर कीजिएगा। तो यहाँ पे देखिए मेरे ये बचका रेडी है। तो आप लोग ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि पोई के बचका आप लोग को कैसी लगी और किसको किसको पसंद है। तो देखिए यहाँ पे मैं इसी तरह से जितना भी पत्ता था मैं सबको लगा लेती हूँ, उसके बाद आप लोग को दिखाती हूँ। तो लाइन पे बने रहिएगा, वीडियो को फुल फुल वॉच कीजिएगा, कहूँ जाइएगा नहीं। और रेसिपी आप लोग को खुद ब खुद समझ में आ जाती होगी, क्योंकि अगर जो वीडियो फुल देखेगा उसको रेसिपी खुद ब खुद समझ में आ जाएगी। तो देख सकते हैं आप लोग, इस तरह से मैं सारा लगा लूँगी और आगे देखिएगा और इस तरह से बनाकर बताइएगा कमेंट बॉक्स में कि कैसी लगी। और इसे अगर पकौड़ी बनाना चाहते हैं गोल गोल तो इसे मही मही कट करके बना सकते हैं। इसका मैं डाली भी हूँ, इसका पिछले में वीडियो में रेसिपी डाली हूँ। तो देखिए यहाँ पे मेरा बचका बनकर बनकर रेडी है। तो आप लोग ज़रूर बताइएगा, इसे दाल चावल के साथ अच्छी लगती है। तो मैं इसे दाल चावल के साथ खाने के लिए बनाई हूँ। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो के साथ। तो तब तक के लिए बाय बाय।